गुड मॉर्निंग यूट्यूब फैमिली को मेरे नए वीडियो का हमेशा इंतज़ार रहता है। तो चलो आज हम कुछ काम का बहुत बड़ा shopping bag जीपर वाला टोटा बैग जिसे भी कहते हैं वो तैयार कर रहे हैं। और इसमें आप बहुत ही फिनिशिंग वाला है और इसमें बिल्कुल भी कुछ कट नहीं करना है और आप बिल्कुल आसान वे में इसे तैयार कर सकते हैं। इसके लिए आपने एक मेन फैब्रिक, एक इस तरह की प्लास्टिक जो ऑनलाइन हम शॉपिंग करते हैं तो इस तरह का दाने दाने वाला प्लास्टिक आता है, आज मैं उसका उपयोग कर रही हूँ। और lining का कपड़ा चाहिए, आप यहाँ चाहे तो आटा बैग या राइस बैग का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आज हम ये कुछ अलग टाइप के मटेरियल से हमारी ये बैग को तैयार करने वाले हैं। इसके लिए आपको लंबाई में अड़तीस इंच और चौड़ाई में बीस इंच का एक मेन फैब्रिक, एक जो हमारे ये प्लास्टिक है उसे लेना है और एक आपको जो है इसके साथ lining के कपड़े को लेना है। इस तरह से तीन कपड़े को आपको काट लेना है और पहले आपको lining के कपड़े को लेकर उस पर हमें जो है अपनी चैन और अपने बॉक्सेस बनाने हैं। पॉकेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 11 इंच चौड़ाई और 8 इंच लंबाई का एक कपड़ा अलग से काटा है और इसे हम अपनी lining के साथ जोड़ेंगे। अब इस कपड़े को हमें हमारी जो lining है उसे ऊपर की बाजू से पाँच इंच नीचे रखकर हमें इस तरह से इसे तीन बाजू से सिल लेना है और बीच में से भी हम सिल कर इसके एक में से दो पॉकेट को तैयार करेंगे। और इस तरह से आप इसे तैयार कर लीजिए तो आपके देखिए दो पॉकेट तैयार हो गए हैं। अब हमें इस कपड़े को उल्टा करके अब इसके दूसरा पॉकेट तैयार करना है और वो हमारा जीपर वाला पॉकेट हमें तैयार करना है। जीपर वाला पॉकेट तैयार करने के लिए मैंने एक दूसरा पीस लिया है कपड़े का और नाइन इंच इसकी चौड़ाई और आठ इंच इसकी लंबाई है। ऊपर से मैं एक इंच पर कटिंग कर रही हूँ और यहाँ पर हम अपनी जीपर को एंटर करेंगे। जीपर को हमें उल्टा ही लगाना है और उल्टा लगा लेने के बाद हम इसे सील कर प्रेस सिलाई करके सीधा करेंगे। मेरा मिशन आपको इजी वे में सिखाने का है। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना फ्री है। आप जो है इस तरह से दोनों बाजू से आप जीपर को लगा के आप जीपर वाला एक जो है बहुत प्यारा सा पॉकेट तैयार कर लेंगे। में आप इस तरह के designer बैग देखते हैं और आप ये महंगे महंगे तीन सौ चार सौ रुपये के होते हैं, तो आप इसे अपने घर पे कोई आपका हेवी दुपट्टे से, हेवी साड़ी से, या तो आप कोई भी शॉल है या उससे भी इसे बड़ी आसानी से हेवी लुक का तैयार कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट। अब हमें ऊपर से पाँच इंच पर फिर निशानी लगानी है और हमें अपना ये जो तैयार किया हुआ है जीपर वाला पॉकेट उसे हमें इसे चारों बाजू से सिल लेना है और इस पर रखकर हमें इसे सिल लेंगे। इस तरह हमारे दो पॉकेट तैयार हो गए, एक zipper वाला और एक सादा पॉकेट। और ये हमने जो है हमारे lining पे ही लगा के करा हुआ है। अब हम lining को उल्टा कर देंगे और अब इसके ऊपर हम अपना जो प्लास्टिक है उसे बिछाएंगे और इसके ऊपर हमारा मेन fabric को हम रखेंगे। और अब इन तीनों तीन चीज़ को हमें साथ में रख कर सील लेना है। और ये जो दाने वाला भाग है वो आप ध्यान रखिए कि वो अंदर की तरफ रहे और हमारा जो मेन fabric है उस तरफ हमारा प्लेन प्लास्टिक आना चाहिए। इस बात का आप खास ध्यान रखिएगा। अब चारों बाजू से आप पिन लगा के इसे सिक्योर कर लीजिए और फिर हम इसे चारों बाजू से सील लेंगे। सिल के हम इसे एक rectangle piece तैयार कर लेंगे। ये कुछ हमारा इस तरह से rectangle piece तैयार हो गया है। अब हम इसके दोनों बाजू जो साइड है वहाँ पर इस तरह से पाइपिंग लगाकर जो है इसके कॉर्नर को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर zipper लगाना है। पाइपिंग कैसे लगाएंगे वो मैंने आपको बहुत सारे अपने वीडियो में शेयर कर रखा है। तो इस तरह से पाइपिंग लगा लीजिए। हैंडल बनाने के लिए 24 इंच लंबाई और 4.5 इंच विड्थ की मैंने ये जो है पट्टियाँ दो काटी है। इसे आप इस तरह से मोड़ कर इसकी पट्टी बना लीजिए और इसे अब हमें हमारे हैंडल की तरह यूज़ करना है। अब हमने हैंडल बनाने के लिए हमें ये दोनों बाजू का मिडल भाग पसंद करना है और मिडल भाग से हमें दोनों साइड तीन तीन इंच जाना है और तीन तीन इंच पर निशानी लगानी है और तीन तीन इंच पर अपनी दोनों बाजू निशानी लगा लीजिए और फिर आपको जो है तीन इंच जहाँ पर है वहाँ से तीन पॉइंट पाँच इंच नीचे जाना है। ऐसा आपको दोनों बाजू करना है, तीन इंच के नीचे तीन थ्री पॉइंट फाइव इंच जाना है और वहाँ पर आपको अपना हैंडल लगाना है। तो यहाँ पर आपको हैंडल बिल्कुल ऊपर नहीं लगाना है, थ्री पॉइंट फाइव इंच नीचे जाकर और मिडल से आपको दोनों बाजू तीन तीन इंच रखकर थ्री पॉइंट फाइव इंच नीचे जाकर इस तरह से हैंडल लगाना है। और आप जो है बिल्कुल सीधे ही ऐसे रखकर पाइपिंग पर आप अपनी zipper दोनों बाजू लगा दीजिए। zipper लगा लेने के बाद हमें इसे उल्टा करना है। बैग को उल्टा करने के बाद हमें बैग पर शेप देना है और इस बार हमें बैग में कुछ भी कटिंग नीचे से करना नहीं है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, हमने बहुत सारे बैग तैयार किए जहाँ पर हम नीचे से कटिंग करते हैं। इस बार हमें कटिंग नहीं करना है, इसका मिडल पॉइंट इस तरह से निकालना है हमारी बैग का और वहाँ से हमें चार इंच पर निशानी लगानी है। ऐसा हमें दोनों बाजू करना है, चार चार इंच की हमें दोनों बाजू निशानी लगानी है और पीछे की साइड भी हमें चार चार इंच की निशानी लगानी है। ये आप ज़रूर से देखिए कि आपकी चार चार इंच की निशानी सब बाजू सेम डिस्टेंस पे आनी चाहिए। देखिए आगे पीछे दोनों बाजू हमने चार चार इंच पर निशानी लगाई है। चार चार इंच की निशानी लगा लेने के बाद हमें क्या करना है, हमारे कपड़े को इस तरह मिडल में जहाँ पर हमने निशानी लगाई थी और ये चार चार इंच की निशानी को इस तरह से उठाना है और मिडल की निशानी को इस तरह रखकर बस हमें इस तरह से इसे सेट करना है। कुछ नहीं करना है, आपको मिडल की निशानी को बीच में रखकर आपकी जो दोनों साइड की निशानी है उसको इस तरह से बस हमें मोड़ना ही है और आप इसे क्लिप लगा के सिक्योर कर लीजिए। और अब हमें इसे सिंपल ही सिल लेना है और हमारी बैग तैयार हो गई। विश्वास नहीं आ रहा है ना कितना इजी है। बाहर से इसका गेटअप इतना अलग डिफरेंट लगता है। तो इस तरह के मार्केट में जो बैग मिलती है उसे देखकर आपको लगता है कि ये कैसे बनते होंगे। बनाना बहुत ही आसान होता है। बस इस तरह से इसका लुक देखिए कितना बेस्ट, कितना अलग और कितना डिफरेंट आया हुआ है। जब इसे कैरी करके जाएंगे तो आपका लुक अमेजिंग आएगा। अंदर भी इसमें जो है हमने चेन और पॉकेट बनाए हैं, तो आप इसे ज़रूर से तैयार कीजिएगा और घर पे तैयार करके कैसा बना है उसका आइडिया भी मेरे साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। कुछ न कुछ नया बनाते रहिए। तब तक के लिए टेक केयर।